धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. मणिपुर के एक कार्यकर्ता, सामाजिक कार्यकर्ता जिसे आप एक्टिविस्ट भी कह सकते हैं, पर लगे हुए एनएसए को हटाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शाम पांच बजे तक इस शख्स को जेल से बाहर कर दिया जाए। और ये टिप्पणी सुप्रीम कोर्ट ने तब की जब देश के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ये कह रहे थे कि साहब आज इस मामले को टाल दीजिए, कल इस मामले को सुनिएगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा एक रात भी इनका अंदर रहना आर्टिकल इक्कीस यानी कि जीने के अधिकार का उल्लंघन है। तो बड़ा सवाल, ये जानकारी आपके सामने आने के बाद ये पैदा होता होगा आपके जहन में या हुआ होगा आपके जहन में कि भैया ये कौन सा मामला है कि सुप्रीम कोर्ट ने एनएसए भी हटा दिया और ये सख्त ऑर्डर जारी कर दिया कि शाम के पाँच बजे तक इनको जेल से बाहर किया जाए और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता की बात को भी नज़रअंदाज कर दिया। तो ये मामला तीन हिस्सों में आपके सामने रखने जा रहा हूं और खबर के आखिरी हिस्से में एक पत्रकार को लेकर बात करेंगे जो अभी एनएसए के मामले में जेल में बंद हैं। वो इसी मामले में बंद थे, रिहा नहीं हो पाए। क्यों नहीं हो पाए, इस पे भी गौर करेंगे। चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। तो खबर का पहला हिस्सा शुरू होता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सोमवार का दिन था, यहां एनएसए हटाते हुए एक शख्स से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शाम के पाँच बजे तक उनको फौरन रिहा कर दिया जाए। अपने रजिस्ट्रार को कहा कि जो मणिपुर की सेंट्रल जेल है उसको तमाम दस्तावेज उपलब्ध करा दिए जाएं, पाँच बजे से ज़्यादा का वक्त नहीं होना चाहिए, उनकी रिहाई हो जानी चाहिए। इस दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने विरोध करते हुए कहा कि आज इस मामले की सुनवाई मत करिए, कल इस मामले की सुनवाई कीजिए, जो भी आपको फैसला देना है वो कल दीजिएगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस एम आर शाह की बेंच ने साफ कर दिया कि अगर हमने इनको एक रात भी जेल में रहने दिया तो ये संविधान द्वारा दिए गए आर्टिकल इक्कीस के तहत इनके जीने के अधिकार का उल्लंघन होगा। ये क्या तरीका है लोगों को जेल में रखने का, इन्हें फौरन रिहा किया जाए। ये एक तगड़ा झटका है तुषार मेहता के लिए, मोदी सरकार के लिए भी। बता दें आपको, तुषार मेहता देश के दूसरे नंबर के कानूनी वकील हैं, सलाहकार हैं मोदी सरकार के। इससे ऊपर अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल, जिनका कार्यकाल दोबारा बढ़ा दिया गया, बड़े नामचीन वकीलों में नाम उनका शुमार किया जाता है। लेकिन ज़्यादातर मामलों में तुषार मेहता ही खड़े हुए दिखाई देते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि वो गुजराती हैं इसलिए सरकार उनको ज़्यादा आगे रखती है, प्रमोट करती है। शुभेंदु अधिकारी से मुलाकात के बाद विपक्ष के निशाने पर, या यूं कहें खासकर टीएमसी और ममता बनर्जी के निशाने पर हैं तुषार मेहता सॉलिसिटर जनरल, लेकिन अभी भी पद पे बढ़े हुए हैं, जबकि राष्ट्रपति से भी उनकी शिकायत की जा चुकी है। लग ये रहा है कि पार्लियामेंट में भी तुषार मेहता को हटाने का मुद्दा गूंज सकता है। वो एक अलग इशू है, उस पर अलग बात करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल आप जान लीजिए ये एक्टिविस्ट कौन थे। इन एक्टिविस्ट का नाम था एरेंड्रो लीचो लीचोम्बम। एरेंड्रो लीचोम्बम को गिरफ्तार किया गया था।
सत्रह मई को, जिसके बाद इनको जेल में डाल दिया गया। लेकिन उसी दिन निचली अदालत ने, यानी कि लोअर कोर्ट ने इनको जमानत दे दी। लेकिन इम्फाल का डीएम कहने लगा कि बाहर नहीं आने चाहिए, हमारे पास अधिकार है, जाओ इन पे एनएसए लगा दो। एनएसए लगाया और इनको ठोक के जेल में डाल दिया, जिसके बाद इनके पिता जो हैं सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। सुप्रीम कोर्ट ने मामले को सुना और जानते हैं आदेश में क्या कहा, सिर्फ एक हज़ार रुपए के निजी मुचलके पे। आपने कभी देखा एक हज़ार रुपए पे जमानत मिलते हुए किसी आदमी को जिस पे एनएसए लगा हुआ हो और मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा? लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहां यह भी कहा सिर्फ एक हज़ार रुपए के निजी मुचल, निजी मुचलके पर शाम पांच बजे तक एरेंड्रो लिचोम्बम को रिहा किया जाए। तो ये आ, मामला हुआ क्यों था ये भी आपके लिए जानना जरूरी है, तो वो अगले हिस्से में बता देते हैं। हुआ ये कि मणिपुर के बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष जिनका नाम एस टिकेंद्र सिंह था, वो बीमार हो गए, अस्पताल में भर्ती हो गए तीस अप्रैल के आसपास। उसके बाद चौदह मई को उनकी मौत हो गई। इसके बाद जो एंड्रो लिचोम्बम हैं उन्होंने फेसबुक पे जाके लिख दिया कि गोबर गोमूत्र काम नहीं आया, ये कोरोना का इलाज नहीं है, जान चली गई ना, इस तरीके से करके उन्होंने टिप्पणी की, जिसके बाद इनको गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया। जैसा मैंने बताया निचली अदालत ने फौरन जमानत दे दी, लेकिन जैसा कि आपने कलकत्ता में देखा था ना, ममता बनर्जी के जो दो मंत्री थे और एक विधायक और एक पूर्व मेयर थे, उनको निचली अदालत ने, सीबीआई अदालत ने जमानत दे दी, लेकिन रातों रात हाई कोर्ट में जाके उनकी जमानत रद्द करवा दी गई, उनको जेल में रखा गया। ठीक उसी तरीके का फार्मूला यहाँ पे अपनाया गया, एनएसए लगा दिया गया। या आप ये भी कह सकते हैं कि डॉक्टर कफील खान को जब गिरफ्तार किया गया था, उन पे जो मुकदमे दर्ज थे उसमें उनको जमानत मिल गई फ़ौरन, लेकिन बाद में अलीगढ़ के डीएम को लगा भैया ये तो बाहर आ जाएगा, बाहर आना नहीं चाहिए, महाराज को खुश करना, एनएसए लगा दो। एनएसए लगा के जेल में रखने का अच्छा फार्मूला है। कभी शायद सुप्रीम कोर्ट ये कहे कि जिस तरीके से आज वो कह रहा है कि 124 से यानी कि देशद्रोह की जो धारा है, आज वक्त आ गया उस पर सुनवाई करने का, वो लोगों पे लगा के जो है उनका उत्पीड़न किया जा रहा है, शायद वो एनएसए यूएपीए के बारे में भी इस तरीके की कोई टिप्पणी करें और कभी उस मामले को भी सुने। तो आपने देखा कि किस तरीके से बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष जो प्रोफेसर एस टिकेंद्र सिंह थे, उनकी मौत पर एक टिप्पणी करने पर इस सामाजिक कार्यकर्ता को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया था। लेकिन सिर्फ इसको नहीं डाला गया था, खबर के तीसरे हिस्से में जान लीजिए एक पत्रकार को और भी डाला गया। जी हां, पत्रकार का नाम है किशोर चंद्र वामखेन। उनको भी इसी आरोप में जेल में डाला गया था, क्योंकि उन्होंने भी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष एस टिकेंद्र सिंह की मौत के बाद कहा था कि ये गोबर गोमूत्र काम नहीं आया, ये कोरोना का असल इलाज नहीं है। ये टिप्पणी करने पर उनको भी गिरफ्तार किया गया। इसी तरीके से उनको भी निचली अदालत से जमानत मिल गई, लेकिन उन पर भी इम्फाल के डीएम ने एनएसए ठोक दिया। वो भी अभी जेल में पड़े हुए हैं। देखना दिलचस्प होगा कि उनके मामले में कब रिहाई होगी और क्या ये जो जजमेंट आया है एंड्रो लिचोम्बम के मामले में वो किशोर चंद्र वामखेम पर भी लागू होगा और क्या उसको आधार बना के किशोर चंद्र वामखेम को भी ज़मानत मिल पाएगी या उनसे एनएसए हट पाएगा या उनको रिहाई मिल पाएगी। ज़मानत की तो जो भी कंडीशन है वो सुप्रीम कोर्ट ने साफ़ ही कर दी कि एक हज़ार रुपये का निजी मुचलका, मतलब किसी दूसरे की ज़मानत देने की ज़रूरत नहीं है, आदमी खुद का है भाई मैं अपनी एक हज़ार रुपये की श्योरिटी दे रहा हूँ, ज़मानत उसको दे दी जाए, उसे कहते हैं निजी मुचलका। तो निजी मुचलके पे उनको जो है रिहा किए जाने का आदेश दिया है। तो क्या ये इस तरीके का आदेश किशोर चंद्र वामखेम पर भी लागू होगा? हमारे पास अभी जानकारी नहीं है कि क्या किशोर चंद्र वामखेम को लेकर भी सुप्रीम कोर्ट में कोई अर्जी लगाई गई है, हाई कोर्ट में कोई अर्जी लगाई गई है, या जो मिस्टर रघुवीर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे वो सिर्फ अपने बेटे जो सामाजिक कार्यकर्ता है जो कल रिहा हो चुका, रिहा होने के बाद उसके कुछ बयान भी सामने आ रहे हैं, उसने कहा है कि ये जो मणिपुर के जो सीएम हैं वो इस तरीके से काम कर रहे हैं जैसे मान लीजिए उत्तर कोरिया का तानाशाह जो है किंग जॉन उन, इस तरीके से उन्होंने टिप्पणी की है, निकलते ही उन्होंने अपने तेवर दिखा दिए हैं। लेकिन अभी किशोर चंद्र वामखेम कब बाहर आएंगे कुछ कहा नहीं जा सकता। हमें इंतज़ार है कि पत्रकार भी बाहर आएँ फिर बेबाकी से अपनी बात कहें। हालांकि इस देश में बेबाकी से बोलने वाले लोग बचे कितने, अब तो दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकारों की पूरी एक फौज सरकार के साथ खड़ी है, लेकिन फिर भी ये ज़रा मरा से पत्रकार जो हैं छोटे मोटे से कहीं फेसबुक पे कुछ लिख देते हैं, वो भी सरकार से बर्दाश्त नहीं होता है, एनएसए लगा के उनको जेल में डाल देते हैं। आप बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।